नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel the speed ANURAG_SIR में स्वागत है। हम लोग जो है A LETTER TO GOD CLASS 10 का A LETTER TO GOD ENGLISH का पहला चैप्टर पढ़ रहे थे। इसके लेखक जी एल फ्रुएंट्स हैं। हमने अपने पिछले वीडियो में आधा डिस्कस कर लिया था, आज हम उसके आगे डिस्कस करेंगे। तो कहाँ तक पहुँचे थे हम लोगों ने इतना चर्चा किया था कि जो मतलब कि लैंचो था, लैंचो ने भविष्यवाणी की थी कि वर्षा होगी और होता भी वही है, वर्षा तो होती है लेकिन उसके साथ साथ ओले पड़ने लगते हैं और लैंचो का जो खेत होता है वो बर्फ़ से ढक जाता है। ठीक, तो इसके आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ तक हम लोगों ने, ये है हमारा, यहाँ तक हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था कि we will all go hungry this year, हम सभी इस वर्ष भूखे रह जाएंगे। अगर पिछला वीडियो नहीं देखे हैं तो पिछला वीडियो देख लीजिए। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप जो है कमेंट किया कीजिए कि हाँ सर समझ में आया या नहीं आया। ठीक, चलिए तो आगे चर्चा करते हैं कि but in the hearts of all who lived in that solitary house. But माने लेकिन, इन द हार्ट्स माने हृदय में, ऑफ ऑल मतलब सभी के, हु माने जो, लिव माने रहते हैं, इन द सॉलिटरी मतलब अकेले, हाउस मतलब घर में। ठीक, तो जो लोग इस अकेले घर में रहते हैं, तो आगे in the middle of the valley मतलब घाटी के मध्य में, there was a single hope केवल एक ही आशा थी, हेल्प फ्रॉम गॉड ईश्वर की मदद। मतलब कि जो एकांत घाटी में लोग रहते थे उनको सबको केवल एक ही आशा थी, किसकी, हेल्प ऑफ गॉड की। आगे देखिए, डोंट बी सो अपसेट इतना परेशान मत हो, इवन दो यद्यपि, दिस सीम्स यह प्रतीत होता है, लाइक ए टोटल लॉस पूरी तरह से ख़त्म प्रतीत होता है। मतलब कि डोंट बी अपसेट परेशान मत हो, यद्यपि कि यह पूरी तरीके से ख़त्म प्रतीत होता है, मतलब कि लेंचो पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका था, अर्थात उसकी पूरी फसल बर्बाद हो चुकी थी, उसके पास खाने के लिए अब जान लीजिए कुछ भी नहीं था। तो आगे क्या कहता है, रिमेंबर याद रखिए, no one dies of hunger. Remember याद रखिए, no one dies of hunger कोई भूख से नहीं मरता है। दैट दैट्स व्हाट द से, तो दैट्स व्हाट दे से मतलब उन्होंने कहा, no one dies of hunger कोई भूख से नहीं मरता। आल्दो यद्यपि, द नाइट वह रात्रि, लैंचो थॉट सोचता रहा, only of his one hope अपनी केवल एक ही आशा के बारे में। मतलब उस रात्रि पूरी रात भर लैंचो अपनी केवल एक ही आशा के बारे में सोचता रहा, और वह क्या थी, द हेल्प ऑफ गॉड ईश्वर की मदद। हुज आइज जिसकी आंखें, as he had been instructed, as he has been instructed मतलब सब कुछ ध्यान देती हैं, सी एवरीथिंग प्रत्येक वस्तु देखती हैं, इवन यद्यपि what is deep इन वंस कॉन्शियंस, मतलब किसी व्यक्ति के हृदय में कितनी भी गहराई में कोई बात क्यों ना हो, ईश्वर की आंखें वो सारी चीज़ें देखती हैं। आगे देखिए, Lencho was an ox of a man. Lencho was माने लेंचो था, एन ऑक्स मतलब एक बैल, ऑफ ए मैन आदमी के रूप में। मतलब लेंचो इतना काम करता था, इतना काम करता था कि वो क्या था, आदमी के रूप में एक बैल था। वर्किंग मतलब कार्य करता था, लाइक एन एनिमल मतलब जानवरों की तरह वह कार्य करता था, इन द फील्ड्स खेतों में। बट माने लेकिन, still he knew how to write, लेकिन फिर भी वह जानता था कि कैसे लिखा जाता है। द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को, एट डे ब्रेक, जैसा ही डे ब्रेक मतलब दिन टूटता है, मतलब जैसे ही सुबह होती है, he began to write a letter, वह एक पत्र लिखना शुरू कर दिया, विच माने जिसे ही हिमसेल्फ वह स्वयं, वुड कैरी ले गया, टू टाउन शहर ले गया, and place it in the mail box, मतलब कि अगली सुबह जब उठा तो वह पत्र लिखा, पत्र लिखने के बाद उसने स्वयं जो है उसे कहाँ लेके गया, टाउन ले गया, शहर ले गया, और उसे प्लेस इन द मेल, और उसे मेल बॉक्स में यानी पत्र पेटिका में डाल दिया। फिर आगे देखिए, इट वाज नथिंग, यह कुछ नहीं था, less than a letter to God, मतलब भगवान के पत्र के अलावा यह कुछ भी नहीं था, मतलब सच में यह पत्र भगवान को ही लिखा गया था। क्या लिखा था उस पत्र में, इसके आगे बताया गया है कि उस पत्र में लिखा क्या गया था। तो देखिए लिखा गया था गॉड, ईश्वर, मतलब सबसे पहले गॉड, उसके बाद क्या लिखा था, ही रोट, उसने लिखा, if you don't help me, यदि तुम मेरी मदद नहीं करते, my family and I will go hungry this year, मेरा परिवार और मैं इस वर्ष भूखा रह जाऊंगा। I need a hundred pesos, मुझे सौ पीसोज की ज़रूरत है। In order to sow my field again, in order to sow मतलब फिर से उगाने के लिए, माई फील्ड मतलब मेरे खेतों को, मतलब मेरे खेतों में फसल उगाने के लिए, and to live until the crop comes, और तब तक जीवित रहने के लिए जब तक फसल आ नहीं जाती। बिकाज माने क्योंकि, द हेल स्टॉर्म डॉट डॉट, तो बिकाज माने क्योंकि, द हेल स्टॉर्म मतलब ओले ने डॉट डॉट कर दिया, मतलब भगवान तो सब कुछ देखा है और सब कुछ देखा है तो उसको पता होगा कि उसके आगे क्या चीज़ है। ठीक, आगे देखिए, he wrote to God on the envelope, और जब लिफाफा बंद किया तो वहाँ पे पोस्ट किया जाता है ना किसको भेज रहे हैं, तो लिखते हैं हम फ्रॉम, जैसे यहाँ लिखते हैं फ्रॉम ये और टू गॉड, तो वही चीज़ यहाँ पे जो वो लिखा था कोने में लिफाफे में, तो वहाँ लिखा था टू गॉड मतलब ईश्वर को।
Put the letter inside, और उसको पत्र को अंदर डाल दिया। Still troubled went to town, और वेंट टू टाउन मतलब घर अपने चला गया, अपने कस्बे में चला गया। At the post office, at the post office मतलब पोस्ट ऑफिस में, he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail box, मतलब कि वह क्या किया, एक स्टाम्प लिया और उसको चिपकाया पत्र पर, and dropped into the mail box, और पत्र पेटिका में डाल दिया। आगे देखिए, one of the employees who was a postman, one of the employees मतलब एक कर्मचारी, हु वाज ए पोस्टमैन जो कि एक क्या था, पोस्टमैन था। Also helped at the post office, also helped माने मदद की, एट द पोस्ट ऑफिस मतलब पोस्ट ऑफिस की। वेंट टू हिज बॉस, अपने बॉस के पास गया, लाफिंग हार्टली, दिल से हंसते हुए, मतलब कि वह अपने बॉस के पास गया। भाई वह देखा होगा, देखा होगा तो उसमें लिखा था टू गॉड, अब टू गॉड तो सोचा होगा कि यहाँ का एड्रेस तो हमने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी गया ही नहीं यहाँ पे, तो वह हार्टली हंसते हुए मतलब दिल से हंसते हुए गया अपने बॉस के पास। And show him, showed him the letter to God, और उसे भगवान का पत्र दिखाया। Never in his career as a postman had he known that address, address मतलब अपने पूरे कैरियर में, अपने पूरे जीवन काल के दौरान, पूरी ड्यूटी के दौरान वह जो है कभी इस पते पर गया ही नहीं था। द पोस्ट मास्टर, अब पोस्ट मास्टर के बारे में बताया गया कि पोस्ट मास्टर कैसा था, ए फैट एमेबल, ठीक, ए फैट एमेबल, फिर आगे है, रुकिए छोटा करते हैं, देखिए अब दिख रहा होगा, ए मैन, वन मिनट, हम्म, अब देख लीजिए फिर बड़ा करते हैं। The post master a fat, post master जो था ए फैट एक मोटा, एमिएबल फेलो मतलब एक हंसमुख व्यक्ति था, ठीक। आगे बड़ा करते हैं। आल्सो ब्रोक आउट लाफिंग मतलब वह भी हंसने लगा। बट माने लेकिन, almost immediately he turned serious, और शीघ्र ही वह सीरियस हो गया। And tapping the letter on his desk, और उसे अपने मेज पर पटक रहा था। कमेंटेड, और कमेंट किया मतलब टिप्पणी की, व्हाट फेथ, क्या विश्वास है। आई विश, मैं, मेरी इच्छा है, I had the faith of the man who wrote this letter. I had the faith of the man मतलब मैं आदमी का विश्वास बनाए रखूंगा, हु रोट दिस लेटर, जिसने यह पत्र लिखा है। Starting up a correspondence with God, और starting up a correspondent with God मतलब कि वह जो है इस पत्र का उत्तर देगा भगवान बनकर। आगे देखिए, So in order not to shake the writer's faith in God, इसलिए वह जो है, जो लेखक है, लेखक के विश्वास को तोड़ना नहीं चाहता था। The post master come up with an idea, post master के दिमाग में एक विचार आया, और क्या विचार आया कि आंसर द लेटर, पत्र का उत्तर देना। बट माने लेकिन, when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than good will, मतलब good will ink and paper. समझिएगा कि बट माने लेकिन, जब उसने इसे खोला, when he opened it, it was evident that to answer it he needed, मतलब इसका उत्तर देने के लिए ही नीडेड उसे आवश्यकता थी, समथिंग मोर कुछ किसी और चीज़ की, देन गुडविल अच्छी इच्छा, इंक एंड पेपर स्याही कलम, मतलब कलम स्याही और विचारों के अलावा भी किसी और चीज़ की आवश्यकता थी। क्या चीज़ आवश्यकता थी देखिएगा। बट माने, बट माने लेकिन, ही स्ट्रक टू his resolution, लेकिन मतलब कि उसमें जो है कलम पेपर के अलावा पैसे की भी ज़रूरत थी। तो जब उसने पढ़ा तो लेकिन फिर भी क्या कह रहा है कि but he stuck to his resolution, लेकिन वह अपने निर्णय पर, अपने कमेंट, कमेंट पर कायम रहा। He asked for money, he asked for money from his employee, उसने जो है पैसे के लिए मांग की अपने एम्प्लॉय से, अपने कर्मचारियों से, यानी कि ही आस्क्ड उसने मांग की। क्या मांग की? ही आस्क्ड फॉर मनी, पैसे की, फ्रॉम हिज एम्प्लॉयज़, उसने अपने कर्मचारियों से पैसे की मांग की। ही हिमसेल्फ, वह स्वयं, गेव दिया, part of his salary, he himself माने उसने स्वयं भी अपनी सैलरी का कुछ भाग दिया। एंड सेवरल फ्रेंड्स, और बहुत से मित्रों को, of his were obliged to give something for an act of charity, और अपने मित्रों से भी कहा कि वह किसी संस्था के तहत जो है क्या करे, मदद करे। फिर देखिए, it was it was impossible for him, यह असंभव था उसके लिए, टुगेदर माने इकट्ठा करना, together the hundred pesos, together मतलब एक साथ, द हंड्रेड पीसोज मतलब सौ पीसोज, मतलब कि उसके लिए यह असंभव था कि एक साथ सौ पीसोज इकट्ठा कर सके, मतलब कर्मचारी एक साथ सौ पीसोज इकट्ठा करने में असमर्थ था। सो माने इसलिए he was able to send the farmer, इसलिए वह जो है योग्य हुआ, टू सेंड माने भेजने का, द फार्मर माने किसान को, only a little more than half, केवल थोड़ा, मतलब आधे से थोड़ा अधिक। तो इसलिए वह किसान को थोड़ा थोड़े से कुछ अधिक भेजने में सफल हुआ। He put the money in an envelope, उसने जो है लिफाफे पर एक पत्र, मतलब कि लिफाफे में पैसा रखा और उसके बाद क्या किया, he put the money in an envelope, उसने लिफाफे में पैसा रखा एंड एड्रेस टू लैंचो, और लैंचो का पता लिखा, and with it a letter containing only a single wrote as a signature of God. मतलब पैसा लिखा रखा लिफाफे में और एक चिट डाल दी उसमें, चिट में क्या लिखा था, गॉड। आगे देखिए ये जो है लिखा है क्वेश्चन है, ठीक। तो आगे इसके बाद क्या होता है समझिएगा। लिखा है कि the following Sunday, the following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask. मतलब उसके बाद लैंचो यूजुअल टू आस्क, देखिए लैंचो प्रतिदिन आता था, पूछता था कि हमारा कोई पत्र आया है, जब डाकिया कहता था नहीं तो वो चला जाता था। तो द फॉलोइंग संडे, अगले रविवार को लैंचो केम, लैंचो आया a bite earlier than usual, मतलब जैसे कि प्रतिदिन आता था उससे कुछ समय पहले। तो अ-, अगले रविवार को लैंचो अन्य दिनों की तुलना में पहले आ गया। टू आस्क माने पूछा, it <clears throat> if there was a letter for him, कि क्या उसके लिए कोई पत्र है। It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster experiencing the contentment of a man who has performed a good deed looked on his office. मतलब कि वह जो है ऐसे पूछता था जैसे मतलब सच में, मतलब उसके चेहरे से कोई इम्प्रेशन ऐसा नहीं लगता था कि आश्चर्य वाला कि भगवान का हंस देंगे, लेकिन वो सच में इतना विश्वास करता था कि उसके चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन नहीं था। और ये चीज़ जो है, जो पोस्ट मास्टर था वो अपनी खिड़की से क्या करता था, अपने ऑफिस की खिड़की से देखता था। फिर देखिए, Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. मतलब जब उसे पैसा मिला, पोस्ट मास्टर ने दिया, पोस्ट मतलब डाकिया ने, तो उसके चेहरे पे कोई सिकनेस नहीं थी, मतलब कोई सरप्राइज नहीं था, कोई आश्चर्य नहीं था। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, या उसका क्या था, विश्वास था, कॉन्फिडेंस था। बट माने लेकिन, ही बिकेम एंग्री, वह क्रोधित हुआ, when he counted the money, जब वह पैसे को गिना। मतलब कि लैंचो जब पैसे को गिना तो वह सरप्राइज रह गया, आश्चर्य रह गया, गुस्सा हो गया कि God could not have made a mistake, ईश्वर गलती नहीं कर सकता। Nor could he have denied, तो ना ही वह मुकर सकता है Lencho what he had requested, जो कि लैंचो ने मांग की थी। मतलब लैंचो क्या सोचता है समझिएगा।
कि लैंचो कहता है कि ईश्वर से गलती नहीं हो सकती और ना ही ईश्वर जो है लैंचो के द्वारा मांगे गए पैसे को देने में असमर्थ है या मुकर सकता है। इमीडिएटली, शीघ्र ही, Lencho went up to the window, Lencho खिड़की पर गया, to ask for a paper and ink, कलम और स्याही मांगी, on the public writing table, और जो लोगों के लिखने की मेज थी, ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना शुरू कर दिया। और क्या लिखता है, with much wrinkling of his brow, मतलब देखिएगा रिंकलिंग मतलब होता है अपनी भौहों को सिकोड़ते हुए लैंचो ने लिखना शुरू किया। Caused by the effort he had make to express his ideas, और वह अपने विचारों को व्यक्त कर रहा है। देखिए क्या कहता है कि when he finished he went to the window to buy a stamp which he licked at then affix affixed. तो समझिएगा कि जब लैंचो ने लिखना ख़त्म कर दिया तो वह विंडो पर गया और एक स्टाम्प खरीदा और उसे लिक्ड चाटा एंड देन एफिक्स्ड और तब चिपका दिया। कहाँ पे चिपका दिया, देखिए ये तस्वीर है, लैंचो जो है पत्र को दे रहा है, ठीक। चप उसको जो है एनवलप जो डाक टिकट था उसको चाट के चिपका दिया था with a below blow of his fist. The moment मतलब वह क्षण, the letter fell into the mail box, पत्र जो है मेल बॉक्स में पड़ा। The post master went to open it, post master गया और उसे खोला। क्या लिखा था उसमें, इट सेड, ऐसा कहा गया था, गॉड ईश्वर, of the money that I asked, of the money मतलब पैसे जो मैंने मांगा था, फॉर ओनली सेवेंटी पीसोज रीच्ड, केवल सत्तर पीसोज ही पहुँचे हैं मेरे पास। सेंड मी द रेस्ट, बचा हुआ भी मुझे भेज दीजिए। Since I need it very much, यद्यपि उसे मुझे जो है इसकी बहुत आवश्यकता है। बट माने लेकिन, डोंट सेंड मत भेजिएगा, टू मी मतलब मुझे, थ्रू द मेल मतलब डाक से, मुझे डाक द्वारा मत भेजिएगा। क्यों? Because the post office employees are bunch of crooks. Because माने क्योंकि जो पोस्ट ऑफिस के एम्प्लॉय हैं ये क्या हैं, बंच ऑफ क्रुक्स मतलब चोरों का झुंड। ठीक, तो ये रहा हमारा ये चीज़ जो है, जो हमारा पहला चैप्टर था A letter to God, A letter to God आज हमारा पूरा ख़त्म हो गया है। और अगर ये आपको समझ में आया हो तो लिखिए कि हाँ सर बहुत अच्छा समझ में आया या नहीं आया, तो उसको थोड़ा आप कमेंट किया कीजिए ताकि हमें पता चले कि हाँ आप लोग को समझ में आया। हमारी जो ये चल रहा है, मेरा प्रयास जो है सफल हुआ कि बच्चे जो है इसका फ़ायदा ले रहे हैं। ठीक, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।